स्वागत है आपका हमारे चैनल Peopleware पर। आज हम लेकर आए हैं Dragon Ball के Tournament Saga का एपिसोड 14, जिसका नाम है Goku's Rival. चलिए शुरू करते हैं। एपिसोड की शुरुआत होती है goku के फ्लाइंग निम्बस पर सवार होकर केम हाउस की ओर यात्रा करने से, जहां उसे मास्टर रोशी से ट्रेनिंग लेनी है। दूसरी ओर Yamcha का एयरशिप एक घने जंगल में क्रैश हो जाता है। bulma, Yamcha, ऊलोंग और पुअर कूदकर सुरक्षित बच जाते हैं, लेकिन अब वे घने जंगल के बीच फंस गए हैं। bulma एक बड़े उड़ते हुए राक्षस को देखती है और Yamcha को पकड़कर भागने लगती है। पुअर और ऊलोंग भी उनका पीछा करते हैं। उसी जंगल के एक और हिस्से में एक छोटा लड़का जंगल में सफर कर रहा है, लेकिन वह कहां जा रहा है? इस बीच goku फ्लाइंग निम्बस पर केम हाउस की ओर बढ़ता है और रास्ते में कुछ मस्ती करता है। वह जल्द ही रोशी के घर पहुंचता है। किसी कारणवश मास्टर रोशी दरवाजा नहीं खोलते। goku खिड़की से कूदता है और देखता है कि मास्टर रोशी एक एक्सरसाइज वीडियो देख रहे हैं और उसमें तल्लीन हैं। goku को मास्टर रोशी का ध्यान नहीं मिल पाता तो वह उनके कान में जोर से चिल्लाता है। goku बताता है कि वह ट्रेनिंग के लिए आया है, लेकिन भूखा है और उसे खाना चाहिए। मास्टर रोशी उसे रसोई में जाकर कुछ खाने के लिए कहते हैं। goku फ्रिज में जो कुछ भी होता है वह सब खा लेता है। इस बीच bulma और अन्य एक गर्म रेगिस्तान से गुजर रहे हैं और उन्हें पता चलता है कि वे दक्षिण की ओर जा रहे हैं, जबकि उन्हें उत्तर की ओर जाना चाहिए था। bulma सोचती है कि उसने एक रेतीला तूफान देखा है, लेकिन यह वही छोटा लड़का है जिसकी दौड़ने से रेत उड़ रही है। केम हाउस में goku मास्टर रोशी से कहता है कि वह ट्रेनिंग के लिए तैयार है। मास्टर रोशी कहते हैं कि पहले वह उन्हें एक युवा लड़की खोज कर लाए। goku को यह अजीब लगता है, लेकिन वह मान जाता है। मास्टर रोशी अपनी शर्तें बताते हैं और फिर उन्हें goku की पूंछ गायब होने का पता चलता है। goku बताता है कि वह शायद ऊब गई होगी। वह फिर लड़की को खोजने निकल पड़ता है। मास्टर रोशी डेट के लिए अपने सबसे अच्छे कपड़े, सूट और कछुआ शेल पहनकर तैयार होते हैं और बेसब्री से goku का इंतजार करते हैं। goku वापस आता है, लेकिन एक बहुत बड़ी महिला के साथ। इस बीच छोटा लड़का अब समुद्र के पार नाव से यात्रा कर रहा है। केम हाउस में मास्टर रोशी goku को दिखाते हैं कि उन्हें किस प्रकार की लड़की चाहिए। goku समझता है और उसे खोजने निकल पड़ता है। वह जल्द ही एक सुंदर लड़की के साथ वापस आता है। मास्टर रोशी कहते हैं कि goku उसे उनसे चलने के लिए कहे। goku मान जाता है और जल्द ही बताता है कि वह लड़की चलना नहीं चाहती, बल्कि तैरना चाहती है। मास्टर रोशी बहुत उत्साहित हो जाते हैं। वह उससे मिलने दौड़ते हैं, लेकिन पता चलता है कि वह एक मत्स्य कन्या है। मास्टर रोशी अपनी मोहिनी चाल चलने की कोशिश करते हैं, लेकिन मत्स्य कन्या उन्हें आंख में घूंसा मार देती है और तैरकर चली जाती है। रोशी goku से कहते हैं कि वह पिछले जैसी ही एक और लड़की ढूंढे, लेकिन इस बार बिना फिन्स के।
छोटा लड़का केम हाउस पर पहुंचता है। वह अपनी नाव से मास्टर रोशी के द्वीप पर कूदता है और रेत में सिर के बल गिरता है। Goku उसे उठाने में मदद करता है। लड़का मास्टर रोशी को बताता है कि उसका नाम क्रिलिन है और वह उनसे ट्रेनिंग लेने आया है। मास्टर रोशी कहते हैं कि वह हर किसी को ट्रेनिंग नहीं देते और उसे मना कर देते हैं। क्रिलिन उन्हें कुछ पत्रिकाएं देकर मनाने की कोशिश करता है। मास्टर रोशी फिर क्रिलिन को Goku के साथ लड़की खोजने में मदद करने के लिए कहते हैं और फिर दोनों को ट्रेनिंग देंगे। क्रिलिन फ्लाइंग निम्बस पर कूदने की कोशिश करता है, लेकिन गिर जाता है। मास्टर रोशी बताते हैं कि केवल शुद्ध हृदय वाले लोग ही बादल पर सवार हो सकते हैं। क्रिलिन अपराध बोध से और पत्रिकाएं मास्टर रोशी को देता है, जिसे देखकर मास्टर रोशी बहुत खुश हो जाते हैं। आपका धन्यवाद हमारे चैनल Peopleware को देखने के लिए। अगर आपको यह एपिसोड पसंद आया हो तो कृपया लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। अगले एपिसोड के लिए जुड़े रहें और देखते रहें Dragon Ball की रोमांचक दुनिया। धन्यवाद।